Hello everyone, first of all welcome to YouTube channel. In this video we will discuss the application part जो आपकी हमने टू एप्लीकेशन को डिस्कस कर लिया था, आपका एनर्जी देख लिया था और पी क्यू आर ब्रांचेज वाला, ठीक है। तो थर्ड है आपका intensties of line देखनी है आपको पी एंड आर ब्रांचेज में। फोर्थ आपको आइसोटोपिक इफेक्ट देखने हैं। फिफ्थ हमें देखने हैं कि आपको स्ट्रक्चरल कैसे हम इंफॉर्मेशन लेते हैं आई आर स्पेक्ट्रम से, उसमें हम कैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया को कैलकुलेट कर सकते हैं, फोर्स कांस्टेंट को कर सकते हैं, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद लीनियर जो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए बाद में आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। देन हम रमन स्पेक्ट्रा को स्टार्ट करेंगे। आपने वो पहले वाले वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप वो देख लेना, और कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी ईजी है। अब देखिए हमने ये तो आपको डिस्कस करके बता दिया था कि पी एंड पी ब्रांच कौन सी है, क्यू ब्रांच कौन सी है, आर ब्रांच कौन सी है। हमने सिंपल सा बताया था, जैसे ये पी है, क्यू है, आर है। ये आपका डेल जे होता है, उसकी value minus one, zero, plus one, ये याद रखो, ठीक है। तो अगर पी ब्रांच का बोलेंगे जब डेल जे की वैल्यू माइनस वन हो, क्यू ब्रांच जब बोलेंगे जब आपका जीरो हो, आर ब्रांच जब प्लस वन हो, ठीक है। तो अब ये बोल रहा है कि हमें इंटेंसिटी ऑफ लाइन देखनी है कि पी और आर ब्रांच है आपकी तो उसमें कैसी रहेगी। तो ये आपको पता है कि देखो दो दो टाइप के स्पेक्ट्रम, एक तो हाई रिजोल्यूशन जो अच्छे से विजिबल हो क्लियरली स्पेक्ट्रम, एक लो रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम। तो देखो आपका एक लो रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम है, ठीक है। लो रिजोल्यूशन, अगर रिजोल्यूशन कम होगा ना तो वहाँ पे पिक कैसी होंगी आपकी, ब्रॉड पिक होंगी। देखो एक तो काफ़ी ब्रॉड पिक है, ऐसे ऐसे तो आपको पता नहीं चलेगा, बिल्कुल शार्प पिक्स होती हैं काफ़ी अलग अलग, तो आपको अच्छे से सेपरेशन होगी। तो अगर रो आपका लो रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम है, ठीक है, तब तो आपकी कौन सी पिक है, ब्रॉड पिक आएंगी जो कॉरस्पॉन्ड किसके, पी और आर ब्रांचेज के। और इसमें हमने कोई भी रोटेशनल फाइन स्ट्रक्चर ऑब्टेन नहीं होगी। देखो हम क्या देख रहे हैं कि वाइब्रेशनल रोटेशनल, अगर ब्रॉड पिक होगी ना तो उसमें मिक्स ही हो जाएंगे, हमें पता ही नहीं चलेगा वाइब्रेशन कौन सी है रोटेशन। ये मैंने आपको बताया था, जैसे पहले आपका इलेक्ट्रॉनिक, उसके अंदर वाइब्रेशन, वाइब्रेशन के अंदर रोटेशनल, अगर ये ब्रॉड होगी सारी पिक्स ही तो वो मिक्स ही हो जाएंगी सुपर एक दूसरे, तो आपको पता ही नहीं, आप बता नहीं चाह सकते कि ये रोटेशनल की वाइब्रेशन। अगर बिल्कुल शार्प पिक है सेपरेट हम इजीली कर पा रहे हैं, जैसे ऐसे आपकी ये वाइब्रेशन के मान ली हमने ये रोटेशन, तो आप ऐसे विजिबल कर, अगर ब्रॉड पिक में तो नहीं। तो इसका मतलब क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि अगर लो रिजोल्यूशन है, लो मीन्स कम है, हम अच्छे से रिजोल्व नहीं कर पा रहे स्पेक्ट्रम को, तब आपके पास ब्रॉड पिक ऑब्टेन होगी। और उसमें हमें ब्रॉड पिक होगी ना तो हम रोटेशनल जो फाइन स्ट्रक्चर उसको ऑब्टेन नहीं कर सकते, आपका ओनली वाइब्रेशन का ही रोटेशन आप डिटरमाइन नहीं कर सकते कितनी स्पेक्ट्रम है। अगर आपके पास हाई रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम है तो आप आसानी से विजिबल कर सकते हो रोटेशनल फाइन स्ट्रक्चर्स को भी, ठीक है, यही बताने। और जो क्यू ब्रांच लाइन होती है ना जहाँ पे डेल जे जीरो, वहाँ पे क्या होता है कि उसमें लाइन सुपर इम्पोज हो जाती हैं एक दूसरे पे। एक जो बैंड सेंटर मिलता है हमने जो बीच में बताया था ओमेगा नोट इसके कोरस्पॉन्ड, और जो लाइंस की जो रिजल्टिंग वो बहुत ही हाई इंटेंसिटी की मिलती है। वैसे तो इंटेंसिटी तो हाई होती है क्यू ब्रांच वाले के लिए भी।
सुपर इम्पोज करके एक तो ये तो आपको इंटेंसिटी ऑफ लाइन में बताना था कि अब लो रिजोल्यूशन है, हाई रिजोल्यूशन है, क्यू ब्रांच में क्या आ रहा है। जो आपका फोर्थ पॉइंट है वो है आपका आइसोटोपिक, और ये आपका सिलेबस में मेंशन कर रखे हैं पॉइंट्स का कि इंटेंसिटी बताओ, आइसोटोपिक इफेक्ट बताओ, कैलकुलेशन ऑफ फोर्स कांस्टेंट बताओ। तो ये अच्छे से टॉपिक करने हैं आपको, ठीक है। तो आइसोटोपिक इफेक्ट बताना आपको वाइब्रेशनल और रोटेशनल स्पेक्ट्रम में, देखो, ठीक है। सिंपल हमने जब डिस्कस किया था आपका रोटेशनल, तब भी आपको बताया था हमने आइसोटोपिक का क्या इफेक्ट होता है, ठीक है। डिफरेंट आइसोटोप्स लेके एग्जाम्पल से भी एक्सप्लेन किया था, I hope आपने देखा होगा। तो देखो जब हम वाइब्रेशनल रोटेशनल स्पेक्ट्रम को देखते हैं ना हाई रिजोल्यूशन के अंदर, तब हमारे पास क्या ऑब्जर्वेशन दिखती है कि जो स्पेक्ट्रल जो लाइन है ना उसमें स्प्लिटिंग हो जाती है जब आइसोटोप्स का प्रेशर, मान लो आपका एक हाइड्रोजन का, एक ड्यूटेरियम का, एक ट्रिटियम का है, आइसोटोप्स हो गए ना, एटॉमिक नंबर। आइसोटोप्स क्या होते हैं ये तो आपको पता है, आइसो मीन्स क्या होता है, सेम टॉप। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर क्या होता है, सेम होता है, और मास नंबर क्या होता है आपका, डिफरेंट होता है आइसोटोप्स में। अगर आप हाई रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम, तो वहाँ पे क्या ऑब्जर्वेशन मिलती है कि जो स्पेक्ट्रल लाइन होती है ना वो आपके स्प्लिटिंग शो कर देती हैं, क्योंकि आइसोटोप्स का ज़्यादा प्रेशर लगने, मास ज़्यादा हो जाता है ना वहाँ पे। ये तो आपको पता ही है, सिंपल आइसोटोप्स किस में डिफर करेंगे, मास में। तो मास अलग होगा तो उनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी डिफरेंट होगा। जैसे आपको ये पता है इनर्शिया क्या होता है, मास इंटू डिस्टेंस। डिस्टेंस आपकी मान ली सेम है, मास अलग हो गया ना, इसका अलग है, इसका अलग है, इसका अलग, तो इनर्शिया की वैल्यू भी डिफरेंट आएगी तीनों के लिए। तो यहाँ से अगर आप बी कैलकुलेट करोगे, रोटेशनल कांस्टेंट जो हम निकालते हैं, बी का क्या फार्मूला होता है, H upon eight pi square I C, ठीक है। अब यहाँ से आप इनर्शिया की वैल्यू कैलकुलेट करो तो इनर्शिया कितनी आ जाएगी, H upon eight pi square B C, ठीक है। तो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करोगे इनर्शिया की वैल्यू, या बी की वैल्यू देख लो, इनर्शिया की वैल्यू अगर ज़्यादा है तो बी क्या आएगा, कम आएगा, क्योंकि इनवर्स रिलेशन है। तो मीन्स क्या हो गया कि जैसे आपसे कोई पूछ ले हाइड्रोजन ड्यूटेरियम ट्रिटियम है, तो कौन से के लिए रोटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा मिलेगी, तो आपका हाइड्रोजन वाले के। कैसे, क्योंकि हाइड्रोजन वाले के लिए मास कम है तो बी ज़्यादा होगा, ट्राइटियम इसके लिए तो इनर्शिया की वैल्यू ज़्यादा है तो ये कम हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऑर्डर में रेंज कर सकते हो। यहाँ से आप इनर्शिया की वैल्यू यहाँ न्यूमेरिकल भी पूछ लें आपसे, तो मास इंटू डिस्टेंस, मास को यहाँ पे म्यू से डिनोट करते हैं, ठीक है। दो का मास दे रखा हो तो हमने आपको बताया था one upon M one plus में एम टू, तो एम टू प्लस में एम वन, ऐसे आप वो तो सोल्व कर सकते हो। यहाँ से आप आर की वैल्यू भी निकाल सकते हो, आर निकालोगे तो इनर इस पॉइंट से निकालोगे तो क्या आ जाएगा, इनर्शिया बाई में मास म्यू। तो यहाँ से अगर आपको बॉन्ड लेंथ कल भी डिटरमाइन कर सकते हैं, आई की वैल्यू पता और म्यू, ठीक है। तो ये different fundamental frequency of vibration देखते हैं कि आपका वेव नंबर किस क्लोज पे, मतलब आप इससे कैलकुलेशन कर सकते हो क्या आइसोटोपिक इफेक्ट पे वाइब्रेशन क्वांटम नंबर में क्या डिफरेंस आ रहा है, हाई रिजोल्यूशन स्पेक्ट्रम है तब क्या आ रहा है, आपसे पूछ सकते हैं। जैसे कार्बन सी ओ ले लिया, एक ट्वेल्व वाला एक थर्टीन वाला है, तो कौन से के लिए उसकी जो इंटेंसिटी है रोटेशनल spectra है वो कैसे आएगा।
ठीक है, तो ये आपसे पूछ सकते हैं। जैसे आपको बताया कि I R spectrum H C L का देखते हैं तो वहाँ पे लाइन है ना डबलेट के रूप में अपीयर होते हैं, क्योंकि वहाँ पे टू होती हैं, क्योंकि सी एल एक थर्टी फाइव वाला, एक सी एल आपका थर्टी सेवन, तो डबलेट है दैट मीन्स उसके आइसोटोप्स है। एच सी एल के आप देखते हैं तो वो डबलेट में आपके आती हैं, क्योंकि यहाँ पे आइसोटोप्स प्रेजेंट है क्लोरीन का एक थर्टी फाइव का, एक थर्टी सेवन का। इसी टाइप से आप कार्बन मोनोऑक्साइड में भी देख सकते हो, कुछ लाइन आप, आपके पी ब्रांच लाइन में अपीयर हो जाती हैं, कुछ आपके अलग। तो ये किसकी वजह से होता है? ड्यू टू आइसोटोप्स। तो आइसोटोप का यही इफेक्ट होता है। जो आपका फिफ्थ पॉइंट है उसमें आपसे पूछते हैं कि स्ट्रक्चरल इन्फॉर्मेशन हम कैसे ले सकते हैं I R spectrum से। देखो I R mainly अगर हम देखते हैं, जैसे I R spectroscopy आपने पढ़ी होगी, मैंने भी डिस्कस की हुई है, तो उसमें मेनली वह फंक्शनल ग्रुप के लिए होता है। तो अगर कोई भी फंक्शनल ग्रुप से आप स्ट्रक्चर को आइडिया तो लगा ही सकते हैं कि हाँ मान लिया आपके पास कौन सा स्ट्रक्चर इसमें फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड है, अल्कोहल है, तो थोड़ा आपका स्ट्रक्चर इलिसिडेशन में थोड़ी हेल्प मिल जाती है, हमें फंक्शनल ग्रुप का कंफर्म हो जाता है कि ये फंक्शनल ग्रुप है। तो ये पूछ रहा है कि आपको स्ट्रक्चरल क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है जब हम I R spectrum पढ़ते हैं, तो क्या इससे हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर पाते हैं, बॉन्ड लेंथ निकालते हैं, फोर्स कांस्टेंट निकालते हैं। तो इन पॉइंट्स को आपको डिस्कस करके दिखाना है, ठीक है। तो हमने देखा था कि रोटेशनल जब स्पेक्ट्रम था तो उसमें जो फ्रिक्वेंसी का सेपरेशन था उसी को हम spectra बोलते हैं, वो किसके इक्वल आया था, टू बी सेंटीमीटर। तो ये उसकी एप्लीकेशन होगी ना कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया और बॉन्ड लेंथ वो कैलकुलेट करेंगे हम। और आपको पता है बी अगर आपके पास है तो बी से बी डायरेक्टली क्या होता है, H upon eight pi square I C, तो यहाँ से आप आई भी निकाल सकते हो। और आई क्या होता है, मास इंटू डिस्टेंस, तो मीन्स बॉन्ड लेंथ भी निकाल सकते हो। तो आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया और बॉन्ड लेंथ दोनों कैलकुलेट कर सकते हो with the help of I R spectrum, ठीक है। ये हमने निकाला था। और अगर फोर्स कांस्टेंट की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं, सेकंड पॉइंट आप इसको एक्सप्लेन भी कर सकते हो, फोर्स कांस्टेंट ये हमने पहले ही डिस्कस किया था। जैसे आपका कोई भी डायटोमिक मॉलिक्यूल है, ये आपको सिंपल हमने हार्मोनिक ऑसिलेटर वाले में, तो वो किसको ओबे करता है, हुक्स लॉ। हुक्स लॉ क्या होती है, फोर्स डायरेक्टली जो रेस्टोरिंग फोर्स, और इसको हटाने के लिए आपका के आता है। और ये आपको बताया कि अपोजिट लग, जैसे आप ऐसे कर रहे हो तो रबड़ में आपने देखा होगा किस, तो ये माइनस के होता है, के फोर्स कांस्टेंट होता है। तो एफ आपके डायरेक्टली होता है डिस्प्लेसमेंट के, ठीक है। तो अब हम इसको कैलकुलेट करना चाहें तो अगर मान लो आप एक्स वन है तो के जो फोर्स कांस्टेंट है वो के के को लिया जाएगा, जो भी आपका रेस्टोरिंग फोर्स लग रहा है ना पर यूनिट डिस्प्लेसमेंट, जैसे हम हार्मोनिक ऑसिलेटर की बात करें तो उसमें हम कैलकुलेट कर सकते हैं। हार्मोनिक ऑसिलेटर में तो हमने एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी देखी थी, जिसकी क्या होती है one upon two pi N root K by mu. और यहाँ से अगर के अगर रूट को हटा दोगे आप तो स्क्वेयर करोगे तो क्या आ जाएगा, के की वैल्यू क्या आ जाएगी दो, four pi square omega mu square mu. Mu क्या होता है one upon M one plus M two, तो इसको आप जब सोल्व करोगे तो के की वैल्यू भी कर सकते हो four pi square omega mu. आपको पता है क्या लिख सकते हो यहाँ पे one upon M one plus में एम टू। अगर हम एम वन एम टू आपको मास पता है एटम्स के, पाई कांस्टेंट है ओमेगा ई, तो आप के की वैल्यू निकाल सकते हो ना। तो ये आपको अगर आ जाए आपका एप्लीकेशन में तो फोर्स कांस्टेंट निकालोगे तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। पहले की सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर में वाइब अपने डायटोमिक मॉलिक्यूल तो वो हुक्स लॉ को ओबे करता है। यहाँ पे आप लिखोगे कौन सी ला है ये, हुक्स लॉ है कि फोर्स डायरेक्टली जो भी आपका डिस्प्लेसमेंट के और के आपकी जो रेस्टोरिंग फोर्स है वो अपोजिट लगता है तो माइनस के। फिर आप एंगुलर फ्रीक्वेंसी वाला बताओगे, फिर ये वैल्यू पुट करके, तो ऐसे आप बताओगे कि हम के की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप आई होप आपको ये समझ आया होगा। इसमें हम आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे आपका हेलोजन्स वगैरह में पूछ ले कि एच एफ है, एच सी एल है, H B R, H I में, तो बॉन्ड एनर्जी और बॉन्ड लेंथ का ये तो आपको पता है कि बॉन्ड की एनर्जी इन्वर्सली रिलेशन होती है बॉन्ड लेंथ का, ठीक है। और ये है जैसे आपका एच एफ है, एच सी एल है, एच बी आर है, एच आई एन में पूछ लें तो आपको पता है बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा, तो नीचे की तरफ जाएंगे आप डाउन द ग्रुप, तो आपका क्या होता है फोर्स ऑफ वो भी वीक, लेंथ भी बढ़ जाती है। तो अगर लेंथ ज़्यादा हो जाएगी तो एनर्जी क्या हो जाएगी, कम। बॉन्ड एनर्जी अगर हम ब्रेक करने के लिए ज़्यादा अमाउंट की जरूरत पड़ रही है तो बॉन्ड एनर्जी की वैल्यू एच एफ के लिए ज़्यादा, सी एल के लिए बी आर, और लेंथ का करोगे तो इन्वर्स रिलेशन हो जाएगा। तो ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हो। या फोर्स कांस्टेंट की वैल्यू सिंपल भी देख सकते हो कितनी स्ट्रेंथ है। एक मान लो ट्रिपल बॉन्ड है, एक डबल बॉन्ड है, एक सिंगल बॉन्ड है, तो कौन से के फोर्स स्ट्रेंथ है इसके वाले के लिए, तो ये भी आप कंपेयर करवा सकते हैं आपके मॉलिक्यूल्स में देखिए तो bond energy, bond length, bond strength, इनका पता होना चाहिए आपका, ठीक है। ये आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपसे पूछ सकते हैं। अब जो लास्ट पॉइंट है इसमें, इसी में आपका है वो है कैलकुलेशन कर सकते हैं हम किसकी, इक्विलिब्रियम डिसोसिएशन एनर्जी। ये आपको पता है कि जैसे कोई भी मॉलिक्यूल वाइब्रेट करता है तो उसमें वाइब्रेशनल एनर्जी तो इंक्रीज होती है वाइब्रेशन क्वांटम नंबर के साथ। ये हमने देखा था आपका ग्राफ से भी जीरो वन टू हम इंक्रीज कर रहे थे, तो वाइब्रेशनल एनर्जी की वैल्यू इंक्रीज होती है उसके वी के साथ में डायरेक्टली है, ठीक है, क्वांटम नंबर के साथ में। तो बाद में क्या हो जाती है कि एक्सट्रीम स्टेज आ जाती है जहाँ पे हम सफिशिएंट होता है मॉलिक्यूल को ब्रेक करने के लिए, तो उसको हम डिसोसिएशन एनर्जी बोलते हैं मॉलिक्यूल को। जैसे डाइट में कोई भी दो मॉलिक्यूल है, आपको उसको ब्रेक करना है तो वो किसी इक्वेशन दे देते हैं, डी डिसोसिएशन एनर्जी वो इक्वल टू होती है omega E by four X C, ठीक है, ओमेगा एंगुलर फ्रिक्वेंसी जो एक्स इक्विलिब्रियम जो डिस्टेंस लेते हैं। तो और मोर्स पोटेंशियल जो कर्व था ना वहाँ से भी आप देख सकते हो, तो उसमें भी हम करेंगे तो एनहार्मोनिक में उसमें क्या आ जाता है D is equal to omega E by four X C, तो उसमें आपका क्या हो जाता है माइनस हो जाता है यहाँ पे one upon two omega E one minus one by two X C. ये वाले टर्म याद रखो तो रख लो, नहीं तो यहाँ इतना बता देना आप डिसोसिएशन एनर्जी का क्या रिलेशन होता है इसके साथ में। तो इसे हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, equilibrium dissociation energy D E की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये इसकी एप्लीकेशन ही होगी, ये यहाँ पे इसकी एप्लीकेशन सारी कंप्लीट हो जाती हैं। नेक्स्ट वीडियोस में हम नॉर्मल मोड देखेंगे वाइब्रेशन के, जैसे हमने सिंपल वाइब्रेशन में देखे थे वैसे ही इसके नॉर्मल मोड, देन हम रमन स्पेक्ट्रा फर्दर करेंगे। टू डेज़ में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा। Thanks for watching my channel.